हले ओ वीवर्स में सरतास और आप देख रहे हैं सरतास और की क्लास तो भाई साब आज है हमारी एडवांस इंगलेश स्पिकिंग की क्लास का 19 वा दिन और आज के दिन मैं आपको थोड़ी एडवांस लेबल की डबलेच फैमली कराने वाला हूँ आप मुझे पता है आप डब रोजानल वीडियो की नोडिफिकेशन आपको बिलकुल टाइम पर मिल जाए तो चलिगा इस शुरुआ करते हैं स्वीडियो की और आज 19 वे दिन मैं आपको सुखाता हूँ थोड़ी एडवांस लेबल की डबलेच फैमली अब भाईया पहले मेने की वीडियो में आपको ब क्योंकि एडवांस वाली चीज उसी से जुड़ी हुई है और नहीं देखी तो देख लो अच्छा ही हो वो वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और पता ही है तो भी देख लेना क्योंकि रिवीजन हो जाएगा तो मैं यह कह रहा हूँ अब एडवांस वाली थो यह कहा सो रही हैं तुम क्यों रो रही हो सारे सवाल पूछे जा रहे हैं लेकिन इसी वहाल में इसका फॉर्मूला रठना पड़ेगा और formula यह है सबसे पहले WH family उसके बाद affirmative sentence सवाल वाली में affirmative नहीं था उसमें WH family गाद helping और वा रही थी इस वाले में helping और नहीं आगी इसमें WH family के बाद सीधा affirmative sentence आएगा मैं दो example दे देता हूँ यह चीज के लियर होगी फिर हम अपनी advance वाली चीज की तरफ बढ़ेंगा जो आपको किताबों में भी देखने को ने मिलेगी पीरो मिस्कर रहा हूँ मैं तुमसे अब दो example ले लेते हैं जैसे हमारा पहला example है जहां तुम जा रहे हो अब पूछ रहा है या बता रहा है तो आप कोगे जहां तुम जा रहे हो नहीं यह तो बता रहा है क्योंकि अगर यह पूछता तो ऐसे पूछता तुम कहां जा रहे हो तो बता रहा है तो इसलिए जवाब वाला फॉर्मूला लगेगा उपर तंगा हुआ है और जवाब वाली WH family लगेगी तो कहां के लिए भी where होता है और जहां के लिए भी where होता है तो लिख दिया where अब तुम जा रहे हो बचाए नहीं affirmative sentence as it is चुपका दो you are going where you are going तो इस where का मतलब हो गया जहां और इसी where का मतलब अगर तुम्हें बनाना है कहां तो इस R को WH family के पीछे लिख दो या नि helping और को पहले लिख दो where are you going तुम कहां जा रहे हो तो इस WH family और helping और की वज़ा से पीछे लगाने से ही सवाल बन जाता है और helping और हटा दो affirmative बना दो तो जवाब बन जाता है एक example और लेते हैं जैसे जब मैं आया अब पूछ रहा है बता रहा है तो आप कहेंगे नहीं बता रहा है जब मैं आया फिर क्या हुआ आगे मैं बैठा यह सब हुआ और अगर यह होता जब मैं आया पास्ट इंडेफिनिक टेंस जब मैं आया वैन आई केम यहां तक तो आपको मैंने एक वीडियो में बताया था और इसके लिए रिवीजन करा दी और अगर आपने वीडियो नहीं देखित तो चलो देखने की जरूरत नहीं जैसे वह कहां रहता है, अब इस sentence में मैंने ना तो full stop लगाए ना question mark लगाए, पहले मुझे ये बताओ, ये सवाल है ये जवाब है, मैं तुम्हे time दे रहता हूँ, your time starts now, बस इता, ये केवी से थोड़ी हो रहा है, जो तुम्हें पूरे एक मिनट का ठाइंज दूँगा, तो वह कहां रहता है, अब बताओ, ये पूछ रहा है या बता रहा है, तो आप कहोगे ये पूछ रहा है, सवाल है, ये तो question है, वह कहां रहता है, हाँ, सही कहा, अब मैं इस related दूसरी चीज पूसता हूँ, इसमें ऐसा क्या जोड़े जो ये जवाब बन जाए, यानि इसमें कुछ चीज चेंज नहीं करनी है, इसे हाथ नहीं लगाना है, इसमें कोई चीज हटानी नहीं है, बस इसके साथ आगे है पीछे कुछ ऐसा जोड़ दो, जो ये जवाब ब रहता है, इसमें ऐसा क्या जोड़े जो ये जवाब बन जाएगा, तो देखो, मैं जानता हूँ, वह कहां रहता है, हो गया जवाब, देखा, सेंटेस वह ये, वह कहां रहता है, लेकिन जुड़ गया, मैं जानता हूँ, वह कहां रहता है, तो इस सेंटेस में आब आप दे गलती हो जाती है अब गलती क्या होती है सुरो मैं जानता हूं इसको इंग्लिश में बनाएंगे I know I know मतलब मैं जानता हूं present definite टैंस वह कहां रहता है और वह कहां रहता है को जब आप ध्यान से देखोगे तो आपके दिमाग में आएगा पर नहीं से खते क्या है तो इंगलिश और English होगी where he lives I know where he lives ऐसे बनेगा और 99% लोग बनाते है I know where does he live आ रहा है न मज़ा आ रहे ऐसी थोड़ी मेरी किलास में मज़ा ही आता है एक बार फिर से एक एक जामपल लेते हैं देखो तुम्हें थोड़ा सो और मज़ाएगा जैसे तुम कहां जा रहे हो अब बताओ ये सवाल या जवाब है तो आपको तुम कहां जा रहे हो तो सवाल है लेकिन इसमें जोड़ देते हैं वह नहीं बताईगी कि तुम कहां जा रहे हो जोड़ दिया वह नहीं बताईगी कि तुम कहां जा रहे हो अब बताओ इस sentence को देखकर क्या लग रहा है तुम्हें ये पूछ रहा है या बता रहा है तो आपको वह नहीं बताईगी कि तुम कहां जा रहे हो पूछ थोड़ी रहा है ये तो किसी को ये बात बता रहा है कि भाई या वो जो है वो नहीं बताईगी कि तुम कहां जा रहे ह अब where are you going अगर तुमने लिख दिया तो सच्चे में गलत हो जागा सत्यानाश हो जाएगा तो क्योंकि यह पूछ नहीं रहा है बता रहा है तो बताने वाले स्टाइल में लिखो where you are going, are you going me, you are going, she will not tell that where you are going वो नहीं बताएगी कि तुम कहां जा रहे हो, तो भले ही कहां आया, लेकिन where are you going me, where you are going और फुलिश टॉप आएगा, कुश्चन मार्क भी नहीं आएगा, क्योंकि पूस्ट थोड़ी रहे, एक और एक last example लेते हैं, फिर इसका अगला वाला पार्ट सीखेंगे कि और इसमें क्या-क्या खास बात है, जैसे, एक जाम पर लेत दिमाग में नहीं आता ना, बेज़े में घुस्ता नहीं है, जैसे हाँ हाँ, तुम सोच रहे हो कि रानी स्कूल क्यों जाती है, तो यहां पर आप देखेंगे रानी स्कूल क्यों जाती है, को देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे सवाल पूछ रहा है लेकिन आप जरा ध्यान से इस सेंटेस को देखो अरे मुझे पता है तुम सोच रहे हो कि रानी स्कूल क्यों जाती है बेटा हमें पता है हमें तुम यही सोच रहे हो वाई रानी गोज टू स्कूल, यूर थिंकिंग वाई रानी गोज टू स्कूल, ऐसे बनेगा, और वो भी फुल स्टॉप के साथ, ये आई बात सवज में, क्लियर हुई ना बात, तो इस तरीके से, भाईया ये चीज़ ध्यान रगना, के सवाल में, भले ही कम क्यों कहां कैसे पिसा रहा हो, लेकिन ये देख लो, कि वो बंदा पूछ रहा है, या फिर बता रहा है, आउ भाईया अब जरा भाईया, इससे अगले वाले लेवल का बता देता हूँ, अब इस लेवल में भी लोगों को काफी जादा कन्फियूजन होती है, तो इसलिए थोड़ा सब नेक आपके हिसाफ से बनेगा, देखो मैं बताता हूँ कैसे, जैसे दो एक्जामपल लूँगा, दो मैं खतम कर दूँगा, बस वीडियो खतम हो जाएगी, क्योंकि अच्छी नोलिज वाली चीज मिल लगी है, तो सीख लो, जैसे हमारा एक्जामपल है, क्या तुम बता सकते हो यह रेल कहां जाती है, अब इस सेंटेंस को ध्यान से देखो, क्या तुम बता सकते हो, यह रेल कहां जाती है, तो इसमें दो सेंटेंस है, क्या तुम बता सकते हो, यह रेल कहां जाती है, अगर दोनों को अलग-अलग करके बनाएं, कैन यू टेल क्या तुम बता सकते हो, कै पहला वाला सवाल रहेगा लेकिन बाद वाला जवाब के अनुसार बनेगा ये रूल है गिरामर का तो ये ऐसे बनेगा Can you tell? Can you tell where this train goes? गोज आफर्मेटिव हो गया तो ऐसी आईस लगेगा सिंगुलर के साथ डूडस फूडस नहीं आएगा ऐसे करेक्ट होगा वरना ये इनकरेक्ट हो जाएगा Can you tell where does this train go? तो ये दो-दो सवाल नहीं बनेगे एक बार फिर से फिर से फिर से देखो जैसे Can you tell me? वह वाली बहुत होगे Can you tell me? मैं कहा रह रहा हूँ? Can you tell me? मैं कहा रह रहा हूँ? तो आप इस sentence में देखोगे कि दो सवाल लग रहे Can you tell me? सवाल नहीं बनेगा लेकिन दूसरा वाल सवाल में अगर बना दिया तो वहीं छेद देंगा अंग्रेश पकड़के मतलब बेच जती हो जाएगी So क्या तुम जानते हो? Do you know? मैं कहा रह रहा हूँ? Where am I leaving? गलत हो जाएगा Am नहीं आएगा WH family के बाद बनेगा यह भी सवाल हो जाएगा यह नॉर्मल बनेगा Where I am leaving? Do you know where I am leaving? ऐसे बनेगा और 90% लोग इसको ऐसे ही बनाएगे Do you know where am I leaving? गलत है और अगर यह खाली ऐसे होता न मैं कहा रह रहा हूँ? तब यह बनता Where am I leaving? लेकिन अब यह दूसरे के साथ जुड़ा हो तो एक ही सवाल में बनेगा आई होब आपको मजा फजा सार होगा एक एक लाश्ट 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 देखो भागना नीचे मत देखो टाइम कितनी वीडियो बच्चे है थोड़ी सी बच्चे है अब एक और देख लो अच्छा यह समझ में आ जाएगा एक एक एक्जांपल और लेते हैं क्या वह जानती है पर ले लेते हैं क्या वह जानती है सच्चिन कैसे खेलेगा तो इस सेंटेंस के अंदर आप देख रहे हैं फिर से दो सवाल है क्या वह जानती है सच्चिन कैसे खेलेगा अगर दोनों को अलग-अलग करें तो ऐसे बनेगा does she know क्या वे जानती है क्या के लिए does पहले आ गया सच्चिन कैसे खेलेगा how will सच्चिन प्ले how के बाद will लगेगा क्योंकि सवाल में WH family call helping और लगती है लेकिन नहीं जब दोनों को मिला कर बोलोगे क्या वे जानती है सच्चिन कैसे खेलेगा तो यहाँ पे एक बार ही सवाल पूछा जाएगा दूसरी बार जवाब होगा so sentence सही तरीके से होगा does she know how सच्चिन will play how will सच्चिन प्ले how सच्चिन will play will बाद में आएगा will बाद में मतला affirmative तरीके से बनेगा सवाल में नहीं बनेगा does she know how सच्चिन will play does she know how सच्चिन will play ऐसे बोलेगे और अगर आपने किसी ने आपसे बोला does she know how सच्चिन how will सच्चिन प्ले तो आव वही सवाल सर्तासर किकला रात नो बज आती YouTube पे देख लिया अगर तेरी अंगरेजी ठीक ना है तो यह तो आज मैं आपको डवलीज फैमली का औरें बताने वारा था I hope मैंने वीडियो के जरी आपको बता दिया होगा अच्छे तरीके से ने आपके भेजे में भी घुस गया होगा अब बार यह है आपके हूमवर्की तो मैं आपको आज जादा नहीं बस चार सेंटेंस दे रहा हूँ यह देखने के लिए कि आप वाकई में आपके भेजे में घुसी के ना घुसी तो चलो फिर मैटम लगाऊ इनके लिए घतरनाक चार सेंटेंस यह रहे आपके वो चार सेंटेंस अब इन सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना और ध्यान रखना कि वो पूछ रहा है या बता रहा है और दो सवाल एक साथ है तो पहला वाला सवाल लेकिन दूसरा वाला जवाब में कनवर्ट होगा वरना गलत हो जाएंगे नोट बुक फोडू करके इस वीडियो कमेंट बॉक्स में चेफ देना लाइक करकर चकर दोखल देकर कमेंट बाब को बता दूँगा और इसका आंसर कल वाली वीडियो में भी चेफ दूँगा ताकि तुम्हार दिल को और तसलिए हो जाए बढ़ाते रहेंगे उच्छे लेवल तक लेयांगे महा एडवांस तक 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 आप इस वीडियो को एक प्यार असा लाइक देकर जाना